दोस्तो आज की वीडियो में आपको एक ऐसा अप्लिकेशन के बारे यह बताने जा रहा हूं जिस अप्लिकेशन को यूज करने में आपको बहुत जादा मजा आएगा और इस अप्लिकेशन से आप लोगों को समझ सकते हैं उनकी सोच को समझ सकते हैं बहुत ही कमाल का अप्लि sign in कर सकते हैं या फिर as a guest भी आप इस application को use कर सकते हैं लेकिन उससे पहले थोड़ा सा समझ लेते हैं इस application को तो यहाँ पे concept यह है कि यह daily हर किसी से एक ही question पूछते हैं जिसके आगे fill in the blanks होता है जो कि हमने भढ़ना होता है तो शुरुवात का question सेम रहेगा आगे fill in the blanks होग आपको आता है इससे आप उसकी सोच को समझ सकते हैं वो आपकी सोच को समझ सकता है और उसके बाद आप बाकी लोगों ने उस सवाल का क्या जवाब दिया है वो भी देख सकते हैं तो इससे आप बाकी लोगों की सोच को भी समझ सकते हैं अब आपको theory तो समझ आ गई होगी यानि कि लोग काश अपनी intentions के बारे में अपनी सोच के बारे में जादा open होते ये मैंने यहाँ पर जवाब दिया है अब जब मैं इस जवाब को send करूँगा तो सामने से मुझे भी कोई जवाब आ जाएगा और वो किसी भी country के किसी भी विक्ति का हो सकता है यानि कि मेरा जवाब किसी और के पास जाएगा और किसी और का जवाब मेरे पास आएगा यहाँ पे हम अपने जवाब के पीछे एक mood भी choose कर सकते हैं happy, inspired, loving, angry, sad कुछ भी हम choose कर सकते हैं और जो mood हम choose करेंगे उसके हिसाब से हमारा जो thought है उसका background भी change हो जाएगा तो जैसे यहाँ पे मैंने purple choose किया है क्योंकि thoughtful मैंने यहाँ पे mood रखा है अगर मैं happy रख लेता हूँ तो यहाँ पे yellow हो जाएगा yellow उतना अच्छा नहीं लग रहा है तो थोड़ा सा change करते हैं और वैसे भी यह thought थोड़ा सा अलग है तो यहाँ पे एक loving वाला आ रहा है इसको choose कर लेते हैं तो loving वाला option थोड़ा सा reddish सा है या क्या है यार यह color जो भी यह pink color है वैसे लड़कियों वाला color होता है यार यह तो पर कोई नहीं तो यह वाला color मैंने choose कर लिया और जैसे हम sand पे click करेंगे तो यह हमारी location मागेगा मैंने location grant कर दी है और यह हमारा message चला गया है और जैसे ही message गया हमें भी सामने से एक message आ गया तो मैंने लिखा था their intentions सो सामने वाले का reply आया their feelings यानि कि इसकी और मेरी सोच काफी हद तक मिल रही है तो मैंने कहा था I wish people were more open about their intentions यानि कि काश लोग अपनी सोच के प्रती जादा open होते और सामने वाले ने कहा I wish people were more open about their feelings यानि कि काश लोग अपनी भावनाओं के प्रती जादा open होते तो हम दोनों के सोच काफी मिल रही है अब आप चाहें तो सामने वाले को कोई response भी भीज़ सकते हैं जैसे यहाँ पर बहुत सारे response दिये गए हैं तो यहाँ पर एक response है you read my mind तो आप चाहें तो यह भी उसे भीज़ सकते हैं तो इस तरीके से आप इसा आपको use कर सकते हैं अब इसके बाद बाकी लोगों ने क्या जवाब दिया है इस सवाल का वो सारे जवाब आपको दिखाई देंगे तो इस तरीके से आप लोगों की सोच को समझ पाएंगे तो यहाँ पर आपको समझ आएगा कि हर व्यक्ति एक ही sentence के आगे कैसे अलग अलग सोच रहा है जैसे यहाँ पर एक व्यक्ति ने जवाब दिया है यानि कि mental health से related उसके मन में कोई ना कोई बात है तब ही उसने इस तरीके का जवाब लिखा तो हर कोई व्यक्ति वही लिखता है जो उसके mind में चल रहा होता है तो इससे आप लोगों की सोच को समझ सकते हैं और इस एप में daily question change होता रहता है तो रोज एक नया question आएगा आप उसका जवाब देंगे, सामने वाला भी उसका जवाब देगा और फिर बाकी लोगों के thoughts भी आप समझ पाएंगे तो मुझे तो यह application बहुत ज़ादा पसंद आया मैं आपको recommend करूँगा, आप भी एक बार use ज़रूर कीजेगा इस application का नामे daily haloha यह application आपको play store पे मिल जाएगा तो आप वहाँ से download कर सकते हैं इस तरीके की और वीडियो देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राब कर दीजेगा वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरू कीजेगा और comment करके ज़रूर बतेगा आपको वीडियो कैसी लगी है धन्यवाद